नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Biharinonstopnews में। तो चलिए Bihar की दस प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में बढ़ा कोरोना का कहर, डिप्टी सी एम तारकिशोर समेत चार सौ छत्तीस नए कोरोना संक्रमित, तेरह सौ बारह सक्रिय मरीज। पी एम रोजगार सृजन योजना में मिलेगा नौ हज़ार लोगों को ऋण, बैंकों पर बढ़ेगा सरकार का दबाव। Bihar शिक्षक नियुक्ति का छठा चरण के मेरिट लिस्ट में शामिल सभी आवेदकों को मिलेगा मौका, पच्चीस से काउंसलिंग। Bihar के किसानों की पहली पसंद बना ड्रैगन फ्रूट, इसकी खेती कर उठा रहे हैं लाखों का फायदा। Bihar में आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन का बदल गया नियम, जानिए अब कैसे होगी बहाली। सूखे के हालत के बीच राहत वाली खबर, दो दिन बाद हो सकती है Bihar में बारिश। Bihar में बिजली संकट थमा, लेकिन अब भी तीन सौ मेगावाट की कमी। Bihar में कोरोना का कहर बढ़ता जा रहा है। यहां पिछले चौबीस घंटे में राज्य के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद समेत चार सौ छत्तीस नए कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इनमें सबसे अधिक patna जिले में एक सौ बानवे नए कोरोना मरीज मिले हैं, जिनमें चार डॉक्टर भी शामिल हैं। इसके साथ ही patna में सक्रिय मरीजों की संख्या तेरह सौ बारह तक पहुंच गई है। वहीं मंगलवार को patna एम्स में बासठ वर्षीय कोरोना संक्रमित एक मरीज की मौत भी हो गई है। प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम के तहत चालू वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में इस बार आठ हज़ार आठ सौ उनसठ लोगों को ऋण दिए जाएंगे। इनके लिए तीन गुना अधिक कुल छब्बीस हज़ार पाँच सौ से अधिक आवेदन बैंकों को भेजे गए हैं। दरअसल उद्योग निदेशालय ने सभी उद्योग महाप्रबंधकों को निर्देश जारी किए हैं कि वह इस योजना में जिले और बैंक वार निर्धारित लक्ष्य का तीन गुना आवेदन भेजे। उद्योग महाप्रबंधकों को पंद्रह जुलाई तक यह भेजना है। उद्योग विभाग चाहता है कि किसी भी हालत में बैंकों को पी एम ई जी पी के केस लटकाने का बहाना ना मिले। पिछले वित्तीय वर्ष में देखा गया है कि भारी संख्या में बिना किसी ठोस वजह के बैंकों ने आवेदनों को निरस्त किया था। आधिकारिक जानकारी के मुताबिक पी एम ई जी पी के तहत इस साल Bihar को जिला और बैंक वार आठ हजार आठ सौ उनसठ लोगों को लोन देने का लक्ष्य निर्धारित किया है। इसमें अनुसूचित जाति के आवेदकों को पंद्रह सौ पैंतालीस लोगों को लोन देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। वहीं जनजातीय वर्ग के आवेदकों के पचहत्तर लोन केस मंजूर किए जाने का लक्ष्य है। शिक्षा विभाग ने मंगलवार को साफ कर दिया है कि छठे चरण के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षक नियोजन प्रक्रिया के तहत उन नियोजन इकाइयों में जहां विभिन्न विषयों के लिए बी एड सत्र दो हज़ार उन्नीस बीस उत्तीर्ण अभ्यर्थियों ने एक भी आवेदन नहीं किया है, वहां पूर्व की प्रक्रिया को ही आगे बढ़ाया जाएगा। साथ ही मेरिट लिस्ट में आने वाले सभी अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। दरअसल यह जानकारी नियोजन इकाइयों की तरफ से मांगे गए मार्गदर्शन के संदर्भ में दी गई है। दरअसल मंगलवार को सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों और अन्य पदाधिकारियों के साथ माध्यमिक और प्राथमिक निदेशालयों के शीर्ष अफसरों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक हुई। वर्चुअल मोड में हुई इस बैठक में अन्य मामलों में भी चर्चा की गई। शिक्षा विभाग के शीर्ष अफसरों ने मार्गदर्शन देते हुए साफ किया है कि जिन विषयों में बाद में शामिल अभ्यर्थियों ने आवेदन नहीं किए हैं, वहां पूर्व की प्रक्रिया मान्य की जाएगी। वहां उसी स्टेटस में आगे बढ़ाया जाएगा जो पहले पूरा किया गया था। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से माध्यमिक और प्राथमिक निदेशक ने जिला शिक्षा पदाधिकारियों का मार्गदर्शन किया है। अब Bihar के किसान अपनी पारंपरिक खेती को छोड़कर अन्य चीजों को भी अपने खेत में स्थान दे रहे हैं। किसान अब अपनी सुविधा के अनुसार खेती का चयन कर रहे हैं। उसी के मिसाल में मोतिहारी के रितेश पांडे, जिन्होंने ड्रैगन फ्रूट की खेती शुरू की है। रितेश बताते हैं कि ड्रैगन फ्रूट की खेती के लिए ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ती है, सिंचाई और खाद डालने का टेंशन भी नहीं होता है। आज की तारीख में रितेश ड्रैगन फ्रूट की खेती से कम लागत में सालाना दो से तीन लाख रुपए कमा रहे हैं। मोतिहारी के रितेश पांडे ने ड्रैगन फ्रूट की खेती की शुरुआत की और अपनी मेहनत और लगन से उन्होंने कई गुना मुनाफा भी कमाया है। आज उनसे प्रभावित होकर ड्रैगन फ्रूट की खेती के लिए दूसरे राज्य से भी लोग ट्रेनिंग ले रहे हैं। ड्रैगन फ्रूट को कमलम के नाम से भी जाना जाता है। इस फल की मुख्यतः तीन किस्में होती है। इस फल की विशेषता यह है कि ये डायबिटीज, कैंसर, गाठिया, पेट संबंधी समस्या जैसी बीमारियों की अवस्था में काफी लाभकारी माना जाता है। Bihar में आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका की बहाली में अब किसी तरह की मनमानी नहीं चलेगी। आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका की नियुक्ति में लगातार मिल रही गड़बड़ी की शिकायतों के बाद सरकार ने नियमावली बनाने की घोषणा की थी। सरकार ने आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के चयन के लिए नियमावली तैयार कर ली है। कैबिनेट से मंजूरी मिलने के बाद अब इसे लागू कर दिया जाएगा। संभावना जताई जा रही है कि कैबिनेट की होने वाली आगामी बैठक में नियमावली को मंजूरी मिल जाएगी। दरअसल Bihar में आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के चयन में लगातार धांधली के आरोप लग रहे थे। इससे संबंधित कई मामले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के जनता दरबार में भी पहुंचे थे, जिसके बाद मुख्यमंत्री ने जनता दरबार में ही संबंधित अधिकारियों को पूरे मामले की जांच का निर्देश दिया था। सेविका और सहायिका के चयन में सबसे अधिक यह शिकायत मिल रही थी कि अधिक अंक वाले अभ्यर्थियों की जगह कम अंक वाले अभ्यर्थियों का चयन किया जा रहा है। बड़ी संख्या में धांधली की शिकायतें मिलने के बाद सरकार ने आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के चयन के लिए नियमावली बनाने का फैसला लिया था। मानसून पहले ही Bihar समय पर पहुंच गया है, लेकिन अब राज्य के अंदर सूखे की स्थिति है। सूखे को लेकर राज्य सरकार अलर्ट मोड में आ गई है। हालात ऐसे बन गए हैं कि Bihar के बीस से ज्यादा जिलों में खेती की शुरुआत नहीं हो पाई है, लेकिन सूखे के हालात के बीच एक राहत देने वाली खबर सामने आ रही है। सूबे में अगले दो दिनों के बाद बारिश के आसार हैं। आज से सावन के महीने की शुरुआत हो रही है। आषाढ़ महीने और खास तौर पर आर्द्रा नक्षत्र में इस बार बारिश नहीं हुई, लेकिन सावन महीने की शुरुआत के साथ बारिश की उम्मीद जगी है। सावन के महीने में सामान्य से ज्यादा बारिश होती है, लेकिन फिलहाल हालात जेठ और बैसाख जैसे दिख रहे हैं। अब मौसम विभाग ने जो जानकारी दी है उसके मुताबिक ट्रफ रेखा Bihar, झारखंड, पश्चिम बंगाल से शिफ्ट होकर जैसलमेर, कोटा, गुना, उड़ीसा होते हुए बंगाल की खाड़ी तक जा रही है। इससे Bihar के अधिकांश हिस्से में मानसून की सक्रियता कम हो गई है। पूर्वी पश्चिमी Champaran, siwan, saran सहित पच्चीस जिलों में कुछ स्थानों पर हल्की बारिश के आसार हैं।
भीषण बिजली संकट से जूझ रहे Bihar के लिए सोमवार को एक अच्छी खबर आई है। सोमवार को Bihar में बिजली संकट थम गया, लेकिन इसके बावजूद अभी भी राज्य में बिजली की कमी जारी है। सोमवार को Bihar में बिजली आपूर्ति में बहुत हद तक सुधार हो गया। एन टी पी सी की नवीनगर और बाढ़ यूनिट के प्रोडक्शन शुरू होने के कारण केंद्रीय कोटे से Bihar को लगभग पूरी बिजली मिली। मांग की तुलना में Bihar को मात्र तीन सौ मेगावाट की कमी रही, जो बाजार से खरीदकर आपूर्ति की गई। एन टी पी सी की नवीनगर यूनिट सोमवार की सुबह से ही चालू हो गई। इससे Bihar को पाँच सौ साठ मेगावाट बिजली मिलने लगी। ट्यूब लीकेज के कारण बाढ़ से उत्पाद ठप हुआ था, जो देर रात बहाल हो गई। इस यूनिट से Bihar को चार सौ दो मेगावाट बिजली मिलने लगी। एन टी पी सी से Bihar को बावन सौ मेगावाट से अधिक बिजली दी गई। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की सेहत में सुधार हो रहा है। उनकी सेहत से जुड़ी ताजा अपडेट के अनुसार लालू प्रसाद अब सी सी यू यानी कि क्रिटिकल केयर यूनिट से बाहर आ गए हैं। लालू यादव को एक कमरे में शिफ्ट कर दिया गया है। अब लालू यादव को ऑक्सीजन सपोर्ट या सी सी यू में मौजूद मेडिकल सुविधाओं की जरूरत नहीं है। लालू प्रसाद यादव की लगातार कई तस्वीरें और वीडियो भी सामने आ रही है, जिसमें वे कुर्सी पर बैठे नजर आ रहे हैं तो कभी अपने कमरे में वॉक करते दिख रहे हैं। लालू यादव अब हल्की डाइट भी लेने लगे हैं। फिलहाल उन्हें ऐसे डाइट लेने की सलाह दी गई है जो आसानी से पच सके। ज्यादातर उन्हें खिचड़ी ही दी जा रही है। इधर Bihar में राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद की तबीयत खराब होने से राजद का सदस्यता अभियान प्रभावित हुआ है। सदस्यता अभियान के करीब सात आठ दिन यूं ही गुजर गए। दरअसल राजद नेता की तबीयत खराब होने से राजद कार्यकर्ता और नेता सभी मायूस थे। अब राजद सुप्रीमो की तबीयत में तेजी से सुधार हुआ है। ऐसे में राजद कार्यकर्ताओं और नेताओं ने सदस्यता अभियान को फिर गति दी है। सातवें चरण के प्राथमिक शिक्षक नियोजन के लिए नियोजन इकाई वार रिक्तियों का आंकड़ा अभी तक जिलों से प्राथमिक शिक्षा निदेशालय को नहीं मिल सका है। जिलों को नियोजन इकाई वार रिक्तियों की जानकारी तीस जून तक देनी थी। ऐसे में जिला स्तर पर जिलाधिकारी से रिक्त पदों के सापेक्ष रोस्टर बिंदु के क्लियरेंस में विलंब होने की आशंका है। विभागीय जानकारों के मुताबिक रोस्टर क्लियरेंस में यह पूरा महीना लग सकता है, जबकि निदेशालय ने जिला पदाधिकारियों से रोस्टर क्लियरेंस करने की अंतिम तिथि पंद्रह जुलाई तय की थी। इससे सातवें चरण के शिक्षक नियोजन की तैयारी में विलंब संभव है। इसके अलावा नियोजन इकाई वार रिक्त पदों को एन आई सी पोर्टल पर अपलोड करने में देरी हो सकती है। इसके लिए पच्चीस जुलाई की तिथि तय की गई है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव की अध्यक्षता में राजद प्रदेश कार्यालय में आज महागठबंधन की बैठक हुई। सभी विपक्षी दल आज हुई बैठक में शामिल हुए। बैठक में यह फैसला लिया गया है कि सात अगस्त को पूरे Bihar में बड़ा आंदोलन होगा। महागठबंधन के सभी साथी महंगाई, बेरोजगारी और अग्निपथ स्कीम को लेकर प्रदर्शन करेंगे। इस बात की जानकारी नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने दी है। तेजस्वी यादव ने कहा है कि मुहर्रम को देखते हुए तिथि को बदला गया है। पहले प्रदर्शन का कार्यक्रम नौ अगस्त था, अब सात अगस्त को पूरे प्रदेश में प्रदर्शन किया जाएगा। बता दें कि राष्ट्रपति उम्मीदवार यशवंत सिन्हा पंद्रह जुलाई को patna आ रहे हैं। यशवंत सिन्हा के आगमन से लेकर चुनावी कार्यक्रम से संबंधित विषयों पर चर्चा हुई। महागठबंधन की बैठक में कांग्रेस विधायक शकील अहमद, माले के पोलित ब्यूरो सदस्य धीरेन्द्र झा, पूर्व राज्य सचिव के डी यादव, भाकपा के राज्य सचिव रामनरेश पांडे, भाकपा के राज्य सचिव ललन चौधरी, राजद के राष्ट्रीय प्रवक्ता डॉक्टर मनोज झा, राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह, राजद के प्रदेश प्रधान महासचिव आलोक कुमार मेहता बैठक में शामिल हुए। सभी पार्टियों के प्रतिनिधि नेताओं ने एक स्वर में यशवंत सिन्हा को राष्ट्रपति चुनाव में समर्थन एवं वोट देने का फैसला लिया है।